बिना किसी ताम झाम के बहुत ही आसान तरीके से हम बनाएँगे कुरकुरी जलेबियाँ। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पंद्रह मिनट लगेगा बस, और उसके बाद एकदम crispy jalebi आपकी बनकर रेडी हो जाएगी। देखिए कितना कुरकुरा बन के रेडी हुआ है और इसके अंदर शुगर सिरप तो आप देख ही रहे होंगे। बिना किसी देरी के रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इंस्टेंट kurkuri jalebi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप के जितना मैदा ले लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। एक कप मैदे के हिसाब से तीन चौथाई कप के आसपास पानी के जितना तो लगना चाहिए। यहाँ पे मैंने विस्क का यूज़ किया है इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए। तीन से चार मिनट आप अच्छे से इसे फेंटते रहिए और बिल्कुल स्मूथ बैटर बनने तक मिक्स कर लीजिए। तीन से चार मिनट इसे मिक्स करना इसीलिए ज़रूरी है ताकि इसके अंदर एयर बबल्स फॉर्म हो जाए और ये एकदम लाइट हो जाए। तो दो से तीन मिनट लगभग हो चुका है मुझे इसे मिक्स करते हुए। अब मैं स्पून से भी थोड़ा मिक्स कर लूँगी। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी तो आप देख ही रहे होंगे। डोसा बैटर के कंपैरिजन में ये थोड़ा थिक है, लेकिन फ्री फ्लोइंग है। अब इसे कुछ देर के लिए, लगभग पाँच मिनट के लिए हम साइड में रख देंगे ताकि तब तक वो सेट हो जाए और उतने टाइम में चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए तीन चौथाई कप के जितना पानी लिया है और एक कप चीनी ले लिया है। फ्लेवर के लिए हरी इलायची या इलायची का पाउडर डाल देंगे और हल्का सा कलर के लिए मैंने इसमें टर्मरिक पाउडर डाला है, यानी कि हल्दी। हाई फ्लेम पर इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो गया है और हमारा जो सिरप है वो थोड़ा चिपचिपा भी हो गया है। इसमें एक चम्मच के जितना नींबू का रस डाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे फ़ैन के नीचे। हल्दी की जगह आप चाहे तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। हमने जो बैटर रेडी किया था ना, उसमें हम eno ऐड करेंगे। तो एक कप मैदे के हिसाब से आधा पैकेट eno इसमें परफेक्ट रहेगा। eno डालने के बाद तुरंत हम इसे मिक्स कर लेंगे और 30 टू 40 सेकेंड्स तक हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें एरेशन हो जाए। जो चाशनी हमने बनाकर रखी थी ना, उसमें हमें कोई एक या दो तार नहीं बनाना है, खाली वो चिपचिपी होने तक उसे पकाना है बस। यहाँ पे देखिए 30-40 सेकेंड हो चुका है और इसमें एरेशन हो गया है अच्छे से, बबल्स भी फॉर्म हो गए हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ मैदा का यूज़ किया है, लेकिन मैदे की जगह आप चाहे तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या फिर आधा कप मैदा और आधा कप गेहूं का आटा भी चल जाएगा। देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारे बैटर की। अब यहाँ पर मैंने एक ग्लास ले लिया है और एक प्लास्टिक इसके अंदर फिट कर लेंगे। प्लास्टिक में हम अपना बैटर भरेंगे ताकि हम इजीली उसे डाल सके फ्राई करने के लिए। आप चाहे तो पाइपिंग बैग भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जो बॉटल आता है ना, उसकी ढक्कन में थोड़ा सा होल कर दीजिए ऊपर से और उसमें भी इस बैटर को डाल सकते हैं। लेकिन इस तरीके का प्लास्टिक बैग तो सबके घर पे होता है, तो ये ज़्यादा आसान हो जाएगा। और अगर नहीं है इस तरीके का प्लास्टिक बैग तो जो दूध की थैली आती है ना, उसके अंदर भी आप इसे डाल सकते हैं।
अब सारा का सारा बैटर नीचे की तरफ प्रेस कर दीजिए और जो एंड है ना उसका बाहर का, उसमें हम कट लगा लेंगे। स्टार्टिंग में एकदम छोटा सा ही कट लगाइएगा, वरना बहुत ज़्यादा कट जाएगा ना तो एकदम मोटा मोटा निकलेगा हमारा जलेबी का बैटर। ऑयल या घी यूज़ कर सकते हैं इसे फ्राई करने के लिए। देखिए पहले तो मैं चेक कर रही हूँ कि ये टेम्परेचर बराबर है कि नहीं फ्राई करने को। जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना वैसे ही हमें बैटर डालना है और डालते ही हमारा जो जलेबी है ना वो बबल्स फॉर्म हो जाना चाहिए बिल्कुल इस तरीके से, मतलब वो टेम्परेचर एकदम परफेक्ट है। अब इस जलेबी को हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं फ्राई करना है। इसे एक साइड हम फ्राई करेंगे पंद्रह सेकेंड्स के लिए और पंद्रह सेकेंड के बाद इसे फ्लिप कर दीजिए और दूसरा सेकेंड भी फ्राई कीजिए पंद्रह सेकेंड के लिए, पर हाई फ्लेम पर। अगर आप फ्लेम लो या मीडियम करेंगे ना तो हमारी जो जलेबी है वो नरम हो जाएगी थोड़ी देर में, इसीलिए हाई फ्लेम पर करना बहुत ज़रूरी है। जितना भी एक्सेस ऑयल घी है उसे आप निकाल लीजिए और इसी तरीके से आप सारी जलेबियों को फ्राई कर लीजिए। अब हमारा जो चाशनी है ना वो भी ठंडा हो गया है, तो एक एक करके हम अपनी जलेबियाँ इसके अंदर डालेंगे ताकि वो सारा जो रस है ना वो पी जाए। अब इन जलेबियों को हमें ज़्यादा देर चाशनी में रखना नहीं है, बस यहाँ पे भी 10 से 15 सेकंड के लिए ही रखिएगा और फिर निकाल लीजिए चाशनी में से। अगर आप ज़्यादा देर रखेंगे ना तो हमारी जो जलेबी है वो सॉफ्ट हो जाएगी। इन ट्रिक्स को यूज़ करके अगर आप जलेबियाँ बनाएंगे ना घर पे तो आपकी जलेबी भी बिल्कुल बाज़ार जैसी बनेगी, एकदम क्रिस्पी और tasty. कोई फेस्टिवल हो या यूं ही मीठा खाने का मन करे, ज़रूर अपने घर पे इसे ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो Like, Share और Subscribe कर दीजिएगा और bell icon क्लिक करना भूलिएगा नहीं, ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए thank you very much.